Details किसी भी ऑब्जेक्ट को रियलिस्टिक, professional एंड अट्रैक्टिव दिखाने के लिए उस ऑब्जेक्ट में Details ऐड की जाती है। आपने इंटरनेट पर काफ़ी सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखे होंगे जहां पर Details का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। सो, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कैसे आप अपने ऑब्जेक्ट में Details ऐड कर सकते हो एंड आपके ऑब्जेक्ट को एक professional लुक दे सकते हो। किसी भी ऑब्जेक्ट में Details हम तीन प्रकार से ऐड कर सकते हैं, प्रोसीजरली, डीकेस का यूज़ करके एंड फाइनल अपना हाइट मैप्स के द्वारा अपन Details ऐड कर सकते हैं। सो फर्स्ट अपन बात करते हैं प्रोसीजरली Details का। प्रोसीजरल Details का सिंपली मीनिंग ये है कि अपन अपने ऑब्जेक्ट में मैनुअली तरीके से अपन Details क्रिएट करते हैं। इसके लिए या तो अपने ऑब्जेक्ट के शेप को मैनिपुलेट करके या शेप्स ऐड करके अपन Details क्रिएट कर सकते हैं, या सिंपली अपन ज्योमेट्री नोड का उपयोग करके भी अपन Details क्रिएट कर सकते हैं, जो कि थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता है, लेकिन इसके द्वारा अपन अपनी मनचाही तरीके से अपने ऑब्जेक्ट में Details क्रिएट कर सकते हैं। सेकंड अपन बात करते हैं डीकेस के बारे में। डीकेस बेसिकली एक इमेज प्लेन होते हैं जिसके अंदर height map, normal map and अपना बेस कलर होता है। ये बेसिकली एक इल्यूजन क्रिएट करते हैं अपने ऑब्जेक्ट पर Details क्रिएट करने की। आप चाहो तो डीकेस आप खुद से क्रिएट कर सकते हो, या सिंपली इंटरनेट पे काफ़ी सारी ऐसी वेबसाइट हैं या काफ़ी सारे ऐसे आर्टिस्ट हैं जो आपको फ्री और पेड दोनों प्रकार के डीकेस आपको प्रोवाइड करते हैं। कुछ डीकेस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा एंड आप चाहो तो उनको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। इनको अपने सीन में यूज़ करने के लिए simply upon image as a plane के रूप में इनको ऐड कर लेंगे। Then अगर आपका ऑब्जेक्ट एक प्लेन है तो सिंपली ये इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका ऑब्जेक्ट थोड़ा राउंड शेप में या थोड़ा सर्कल टाइप में है तो इसको यूज़ करने के लिए सिंपली अपन अपने डीकेस को सेलेक्ट कर लेंगे एंड इसको सब डिवाइड करके G plus control plus left click के साथ अपन इसको अपने ऑब्जेक्ट पर ड्रैग कर देंगे। Then alt plus S के द्वारा थोड़ा स्केल अप कर लेंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हो अपना डीके अपने ऑब्जेक्ट पर परफेक्ट तरीके से ऐड हो गया है। अब लास्ट अपन बात करते हैं अपने हाइट मैप या डिस्प्लेसमेंट मैप के द्वारा अपने ऑब्जेक्ट में कैसे Details ऐड कर सकते हैं। हाइट मैप या डिस्प्लेसमेंट मैप के द्वारा Details ऐड करने का एक एडवांटेज ये है कि ये एक ज्योमेट्री बेस्ड Details होती हैं जो कि एक रियलिस्टिक professional लुक देने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। तो इसके लिए सिंपली अपन एक प्लेन ऐड कर लेंगे, then इसको एडिट मोड में अपन सब डिवाइड कर लेंगे। Then इसमें अपन डिस्प्लेसमेंट मॉडिफायर ऐड कर लेंगे। Then यहाँ पे न्यू पे क्लिक करके इस आइकन पे क्लिक कर देंगे। अब अपन अपन टेक्सचर पैनल में आ गए हैं एंड यहाँ पे अपन अपना कोई भी जो इमेज टेक्सचर है जिसको अपन एज ए Details के रूप में यूज करना चाहते हैं वो सिंपली यहाँ पे अपन ऐड कर लेंगे। अभी यहाँ पे अपन यहाँ पे देख सकते हैं अपना जो टेक्सचर है वो ऐड हो गया है, अपने ऑब्जेक्ट में डिस्प्लेसमेंट क्रिएट हो गया है, लेकिन अभी ये कुछ ज़्यादा सही नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए सिंपली मैं अपने मॉडिफाई टैब में आकर अपने डिस्प्लेसमेंट की जो स्ट्रेंथ है उसको मैं थोड़ा कम कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं एक sub division surface modifier add कर लूंगा। Then इसको मैं अपने डिस्प्लेसमेंट के ऊपर मूव कर दूंगा। अभी मैं अपने ऑब्जेक्ट के क्लियर Details देखने के लिए सब डिवीजन के लेवल्स को बढ़ा रहा हूँ। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि अपने प्लेन के अंदर काफ़ी अच्छी Details क्रिएट हो गई हैं। इसके बाद मैं इन सभी को सिंपली अप्लाई कर दूंगा, लेकिन इस मेथड के अंदर एक इशू ये है कि इसके द्वारा अपना सीन काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे अगर अपन देखें तो अपने यहाँ पे वर्टिसेस एंड फेसेस की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो गई है, जो कि अपने सीन को काफ़ी ज़्यादा हैवी बना देती है। तो इसको सॉल्व करने के लिए सिंपली मैं यहाँ पे मॉडिफायर टैब में आकर यहाँ पे डेसिमेट मॉडिफायर ऐड कर लूँगा। Then इसके रेशियो को मैं यहाँ पे पॉइंट वन कर दूंगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो अपने फेसेस की संख्या काफ़ी कम हो गई है, तो इसको सिंपली मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। लेकिन अभी भी ये वर्टिसेस की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो इसको और कम करने के लिए सिंपली अपन यहाँ पे एडिट मोड में आ जाएंगे एंड यहाँ पे ऑल वर्टिसेस को सेलेक्ट करके सिंपली एक्स पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे अपन देख सकते हैं यहाँ पे एक लिमिटेड डिसॉल्व का ऑप्शन आ रहा है। इसको जैसे ही अपन क्लिक करते हैं जितनी भी जो एक्स्ट्रा वर्टिसेस होंगी जो आपकी ज्योमेट्री के अंदर यूज नहीं हो रही है उनको सिंपली ये Blender ऑटोमेटिकली उनको रिमूव कर देगा। तो अब यहाँ पे अपन देख सकते हैं अपनी वर्टिसेस की संख्या काफ़ी कम हो गई है एंड अब अपने जो ऑब्जेक्ट के अंदर जो डिटेल्स थी वो भी काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही हैं। तो अपना सिंपली एक डिटेल्स का एक पैनल रेडी हो गया है एंड इसको अपन चाहें तो किसी भी सीन में यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार के टेक्सचर आप जेस प्लेसमेंट एप्लीकेशन के द्वारा क्रिएट कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने आप सभी के लिए एक बंडल क्रिएट कर लिया है एंड उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा एंड आप चाहो तो उसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। सो ये कुछ मेथड्स थे जिनके द्वारा आप अपने ऑब्जेक्ट में डिटेल्स क्रिएट कर सकते हो एंड आपके ऑब्जेक्ट को एक professional एंड रियलिस्टिक लुक दे सकते हो। So that's all. I hope this video is helpful for you. Enjoy your creativity, keep learning, keep growing. Thank you for watching.